नमो नमा वच्चों आजम दुतिया पाठ्था के आगे पढ़ेंगे ते के वे दौनो क्या हैं ? अब सा ते ता सा एक वचन इसलिए ते दू वचन तो ते के वे दौनो क्या हैं ? ते चाली के इस तह वे दौनो महीला ड्राइबर हैं आपको दिये गाड़ी दिखाई दे रही है गाड़ी में दो महिला है बैटी है तो दो क्या है वे महिला ड्राइवर ते किम कुरुता वे दोनों क्या कर रही है ते वहनम चालियता वे दोनों वाहन चला रही है आपको चित्र में दिखाई दे रहा है दो लेडीज है और वो क्या कर रही है वहन चला रही है एतः कहा एशा, एते, एता एता क्या आगया? भवचन आगया एशा एक वचन एक वस्तू के लिए और एते दो वस्तू के लिए दूई वचन अब एता ये बहुत सारी हैं, दो से अधिक हैं, तो ये भवचन हो गया, एताह कहा, ये सब क्या है, एताह इस्थालिकह, ये सब थालिया है, इस्थालिकह यानि थालिया, किम एताह गोलाकारा, क्या ये सब गोलाकार की है, आम, आम यानि हाँ, एताह गोलाकारा एव, ये सब गोल आकार की ही है जो थालियां दिखाई देए वे कैसी है गोल आकार की तहा कहा अब सा ते तहा तहा क्या है अब ये भवचन आ गया का के कहा तहा कहा वे सब क्या है तहा अजा अजह यानि बक्रियां बहुत साई ती बक्रियां दिख रही हैं दो से अधिक तो तहा अजहा व वे सब वक्रिया है, तहा किम कुरवंती, वे सब क्या कर रही है, तहा चरंती, वे सब चर रही है, आपको पाट समझ में आ गया होगा, अब इसके आगे इनके सब्दार देखते हैं, एशा यानि यह है, यह इस्तिलिंग है, दोला यानि जूला, कुत्र, कुत्र यानि कहा, दो कोयल, एते, ये, ये दुवेचन आगे इस तिलिंग में, चटके, दो गौरिया, कुरूता करती है, विहरता, फुदकरही है, चालीके, दो महिला ड्राइवर, चालीता, चलाती है, एता, ये सब ये भववचन हो गया इस तिलिंग में, इस थालिका, थालिया, आम यानि हा, एव एव यानि ही अजह अजह यानि बक्रिया और चरंती ये भवचन हो गया चरती चरता चरंती चरती है तो बच्चो पाड़ समझ में आ गया होगा धन्यवाद